नमस्कार, आप देख रहे हैं Areal News और मैं हूं आपके साथ में मोनिका। Manipur में शनिवार को सेना के काफिले पर उग्रवादी हमला हो गया। जानकारी के मुताबिक इस हमले में असम राइफल्स के कमांडिंग ऑफिसर समेत सात जवान मारे गए। बता दें, घटना चुराचांदपुर जिले के सिंघट में हुई है। उग्रवादियों ने असम राइफल्स के काफिले पर घात लगाकर आई ई डी अटैक किया। सूत्रों के मुताबिक हमले में छियालीस असम राइफल्स के कमांडिंग ऑफिसर कर्नल विप्लव त्रिपाठी की पत्नी और बेटे भी मारे गए। बता दें, कर्नल त्रिपाठी छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जिले के रहने वाले थे। वहीं Manipur के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने हमले की निंदा की है। उन्होंने कहा कि उन्हें मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबर मिली है कि हमले में सी ओ और उनका परिवार भी मारा गया है। राज्य की पुलिस और पैरामिलिट्री उग्रवादियों से निपट रहे हैं, हमलावरों को बख्शा नहीं जाएगा। बहरहाल बता दें, इससे पहले पांच नवंबर को श्रीनगर के Sher e Kashmir Institute of Medical Science के सामने आतंकियों ने सेना के जवानों पर हमला किया था। नागरिकों की मौजूदगी का फायदा उठाकर आतंकवादी भागने में सफल हो गए। वहीं आतंकवादी संगठन गाजी स्क्वाड ने बेमिना में सुरक्षा बलों पर हुए इस हमले की जिम्मेदारी ली थी। संगठन ने कहा था कि हमला पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की जीत पर जश्न मनाने वाले लोगों पर दर्ज एफ I R के विरोध में किया गया है। फिलहाल इस खास खबर में इतना ही। ऐसी लेटेस्ट खबरें देखने के लिए देखते रहिए Areal News. नमस्कार।